Hello everyone, welcome to OOkul India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। 5 अक्टूबर 2024 सैटरडे यानी शनिवार का दिन और इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़ एनालिसिस की आईना सीरीज़ लेकर मैं शांतनु सनवाल एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज के न्यूज़पेपर पर चलें उससे पहले मैं आप लोगों को एक बार फाइनली ये बताना चाहता हूँ कि 5 अक्टूबर जिस दिन का आई होप आप लोगों को इंतज़ार था, क्योंकि सी सेट की हमारा जो बैच है, जो क्लासेस हैं वो आज से शुरू हो रही हैं और उसके लिए अभी भी आप में से कुछ लोग अगर इंटरेस्टेड हैं और आप लोग अगर एनरोल करना चाहते हैं, अभी तक नहीं कर पाए हैं, तो मोस्ट welcome है। इस ग्रुप में आप लोग मतलब इस क्लासेस में ज्वाइन कर सकते हैं। ट्रिपल नाइन में आपको ये चीज़ें प्रोवाइड कराई जा रही हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका एक लिंक दिया हुआ है, उसके थ्रू जाके आप लोग एनरोल कर सकते हैं अभी भी। और आज दिन में हम लोग जो है वो ये क्लासेस शुरू करेंगे, ठीक है। दिन में 3 बजे क्लासेस शुरू होंगी। हालांकि आज जो है वो पहला दिन है तो ओरिएंटेशन सेशन रहेगा और उसके बाद फिर मंडे से रेगुलर क्लासेस रहेंगी, ठीक है। तो आप में से जो भी लोग अगर इंटरेस्टेड हैं तो वो एनरोल कर सकते हैं। और बाकी हमारी जो प्रीलिम्स 2025 की टेस्ट सीरीज़ है उसके बारे में मैं अगर आपको बताऊं तो all in one test series ये तो आप जानते ही हैं, है ना। ऑल इन वन का मतलब है general studies, current affairs, C SAT, ये तीनों ही चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। Only at eight forty nine rupees, total ninety one test आपको यहाँ पर मिलते हैं। और ये टेस्ट सीरीज़ जो है ये भी स्टार्ट हो चुकी है, तो आप में से कुछ लोगों ने एनरोल किया है, आप लोग टेस्ट अटेम्प्ट कर रहे हैं और बाकी भी जो लोग एनरोल करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, ठीक। इसी के साथ साथ अगर आप जनरल स्टडीज़ और करंट अफेयर्स की टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो अवेलेबल है 699 में। अगर सिर्फ जनरल स्टडीज़ की लेना चाहते हैं सब्जेक्ट वाइज तो that is available at 449। अगर आप सिर्फ करंट अफेयर्स की लेना चाहते हैं जिसमें आपको 16 महीने के करंट अफेयर्स मिल रहे हैं, है ना, 32 टेस्ट के फॉर्म में, तो वो ओनली अवेलेबल है 299 में। और अगर आप सिर्फ सी सेट के फुल लेंथ टेस्ट, 10 फुल लेंथ टेस्ट हैं, टोटल 800 एम सी क्यूज़, तो ये आपको मिल जाएगा 249 में। तो इनमें से आप जिस भी टेस्ट सीरीज़ में आपके लिए सूटेबल है, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से आप एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, और आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप में से जो भी लोग इन सेशंस को यूट्यूब पर देखते हैं और आपको किसी भी तरीके की हेल्प होती है तो ये मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो आगे आएँ और कंट्रीब्यूट करने की कोशिश ज़रूर करें, ठीक है। तो इसका डायरेक्ट बेनिफिट यही होगा कि सेशंस जो हैं वो यूट्यूब पर लंबे समय तक चल पाएंगे। क्लियर है बात? चलिए अब हम लोग आज के न्यूज़पेपर पर चलते हैं और आज के जो हमारे आर्टिकल्स हैं वो देखते हैं क्या है।
हालांकि बहुत ज़्यादा आर्टिकल्स आज डिस्कस नहीं करने हैं, सिर्फ दो आर्टिकल्स हैं EXPLAINED पेज पे जो हमें देखने हैं। तो यहाँ पर एससीओ जो है, that is Shanghai cooperation organisation की मीटिंग होने वाली है 15-16 अक्टूबर के दिन, और इस बार ये मीटिंग हो रही है पाकिस्तान में। पाकिस्तान के राजधानी इस्लामाबाद में ये मीटिंग होगी। हालांकि पाकिस्तान ने इनवाइट किया था प्रधानमंत्री मोदी को कि वो इस मीटिंग में आए, क्योंकि ये हेड ऑफ द गवर्नमेंट्स की मीटिंग होती है, ठीक है, जो सरकार के हेड है। अब सरकार का हेड कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर। एग्जीक्यूटिव हेड कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर, है ना। तो उनको यहाँ पर इनवाइट किया गया था, लेकिन वो यहाँ पर नहीं जा रहे हैं। अब यहाँ पर जो इंडियन डेलीगेशन है उसको हेड करेंगे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, जो विदेश मंत्री हैं, दैट इज़ एस जयशंकर, वो इस डेलीगेशन को लीड करेंगे। और ऐसा पहली बार हो रहा है कि कोई भी एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर पाकिस्तान जा रहा है नौ साल में। नौ साल में ऐसा पहली बार हो रहा है। इससे पहले सुषमा स्वराज जो विदेश मंत्री हुआ करती थी वो गई थी इन 2015, 2015 में, ठीक है। 2015 में बेसिकली एक वहाँ पर कोई heart of Asia ministerial conference थी अफगानिस्तान को लेकर पाकिस्तान के इस्लामाबाद में, तो वहाँ पर ये गई थी। और उसके 9 साल के बाद ऐसा होगा कि कोई भी विदेश मंत्री पहली बार पाकिस्तान की यात्रा पर जा रहा है, ठीक है। तो एससीओ की मीटिंग है 15-16 तारीख को, उसके बाद फिर यहाँ से क्या बातें निकल के आएंगी वो हम लोग देखेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको याद होगा कुछ समय पहले हमने बात की थी कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो पार्लियामेंट्री वॉचडॉग है गवर्नमेंट स्पेंडिंग का, उसने securities and exchange board of India यानी कि सेबी की जो चेयरपर्सन है माधबी पुरी बुच और इनके जो बाकी ऑफिशियल्स हैं उनको समन किया है, 24 अक्टूबर को बुलाया है, ठीक है। उनसे बेसिकली जो ये रेगुलेटरी बॉडी की ओवरऑल परफॉर्मेंस है उसके बारे में बात की जाएगी, उसके बारे में पूछा जाएगा। और साथ ही साथ इनके ऊपर जो आरोप लगे हैं, ठीक है, ये जो यूएस बेस्ड हिंडनबर्ग रिसर्च ने जो इनके ऊपर आरोप लगाए हैं उनको लेकर भी बातचीत यहाँ पर की जाएगी, सवाल जवाब किए जाएंगे, ठीक है। तो इसके बारे में भी जब आगे कुछ होगा तो फिर हम लोग देखेंगे। बाकी यहाँ पर बीच में ऐसा कोई खास आर्टिकल नहीं है, मैं सीधे आपको EXPLAINED पेज पर लेके चलता हूँ। अच्छा, आज जो है वो हरियाणा में चुनाव है, ठीक है ना। हरियाणा में आज 5 अक्टूबर है, हरियाणा में चुनाव है एक ही चरण में। तो आप में से जो भी लोग अगर हरियाणा में रहते हैं या वहाँ के आप वोटर हैं तो ये मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि ज़रूर अपने घरों से बाहर निकलें और वोट ज़रूर दें, ठीक है। जो भी पार्टी, जो भी प्रत्याशी, जो भी कैंडिडेट आपको पसंद है या आपको लगता है कि आपके काम आ सकता है, ठीक है, किसी भी रूप में, तो आप उसके लिए वोट करें, लेकिन वोट ज़रूर करें, ठीक है। जो भी पार्टी, जो भी प्रत्याशी आपको पसंद है उसके लिए वोट करें, लेकिन घर से बाहर ज़रूर निकलें और वोट ज़रूर करें। चलिए, तो ये एक हमारी तरफ से छोटी सी अपील। मैं सीधे आपको EXPLAINED पेज पर लेके चलता हूँ और यहाँ पर हम लोग दो आर्टिकल डिस्कस करेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं है।
ठीक है, एक अभी आपको याद होगा हमने एलिफेंट्स को लेकर जिक्र किया था कि एक रिपोर्ट है status of the elephant in India 22-23, जिसको सरकार ने पब्लिश तो मतलब पब्लिश नहीं किया, ठीक है, क्योंकि उसमें ये कहा गया कि नॉर्थ ईस्ट का अभी एलिफेंट का सेंसस या जनगणना नहीं हुई है, तो बाकी और अदर पार्ट्स ऑफ इंडिया के तो हो गई थी, लेकिन गवर्नमेंट ने उस रिपोर्ट को प्रिंट किया, ठीक है, लेकिन वो रिपोर्ट पब्लिक डोमेन में नहीं आई, ठीक है। तो ये अभी हम लोगों ने कुछ दिनों पहले बात की थी। अब यहाँ पर इस आर्टिकल में ये लिखा गया है कि एलिफेंट्स की काउंटिंग कैसे होती है, ठीक है। तो मैंने इस आर्टिकल को पढ़ने की कोशिश करी, बट इसमें मुझे एज सच कुछ चीज़ खास मिली नहीं जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो, ठीक है, कि एलिफेंट्स की काउंटिंग कैसे होती है। ये अगर आप कोई वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशनिस्ट बनना चाहते हैं तो उसके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, या अगर आप इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो वहाँ के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, बट एज सच मुझे यहाँ पर इन जनरल ये इम्पोर्टेंट नहीं लगा, बट फिर भी मैं आपके साथ आर्टिकल एक बार शेयर कर दूंगा, आप चाहे तो इसको ज़रूर एक बार रीड कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी हम लोग यहाँ पर दो आर्टिकल का जिक्र करेंगे, the desi cow and the economics of Maharashtra subsidy scheme. अब क्या है ये पूरा का पूरा इशू उसको समझेंगे, और इसके बाद एक आर्टिकल हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि जो अभी इंडिया की पांच लैंग्वेजेस को, पांच भाषाओं को क्लासिकल लैंग्वेजेस का स्टेटस दिया है और इस टैग का क्या मतलब है, ठीक है, क्या होता है इस टैग को मिलने से, किसी भी भाषा के लिए क्या मायने रखता है या क्या मायने बदलते हैं, तो वो हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो ये बेसिकली दो आर्टिकल हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे, बाकी ऐसा कुछ और ख़ास है नहीं। तो चलिए एक एक करके इन आर्टिकल्स को देखना शुरू करते हैं। तो let's start with this first one, that is the desi cow and the economics of Maharashtra subsidy scheme. अब ये आर्टिकल क्या कह रहा है देखो, इस हफ्ते की शुरुआत में महाराष्ट्र की सरकार ने ये घोषणा करी है कि पचास रुपये प्रति animal per day for cattle shed, ठीक है, कि जो भी जानवर जिनको गौशाला में, ठीक है, जिन जानवरों को गौशाला में रखा जाता है, that take care of indigenous और देसी ब्रीड्स ऑफ काउज, ठीक है, इंडिजीनियस या देसी ब्रीड्स ऑफ काउ जो गौशाला में है उनके लिए पचास रुपये प्रति जानवर प्रतिदिन दिया जाएगा। ऐसी सब्सिडी यहाँ पर महाराष्ट्र की सरकार ने अनाउंस की है। अब the financial incentive will help preserve the state's desi cow population, ठीक है। अब इससे फ़ायदा क्या होगा, ये जो फाइनेंशियल इंसेंटिव दिया जा रहा है इससे राज्य की जो देसी काउ की पॉपुलेशन है या जो इंडिजीनियस ब्रीड ऑफ काउ की पॉपुलेशन है उसको प्रिजर्व करने में मदद मिलेगी। अब the government has also declared the state's indigenous cow breeds as Rajya Mata Gau Mata.
तो यहाँ की सरकार ने, महाराष्ट्र की सरकार ने जो यहाँ के राज्य की इंडिजीनियस काउ ब्रीड्स हैं उनको डिक्लेयर किया है राज्य माता गौ माता के रूप में, ठीक है। अब महाराष्ट्र का प्रपोजल अगर हम देखें तो इसमें क्या लिखा है, the subsidy scheme to preserve the desi breeds of cow will be implemented by the Go Seva Aayog. इसको गो सेवा आयोग के द्वारा इंप्लीमेंट किया जाएगा और जिसकी स्क्रूटनी कमिटीज़ होंगी राज्य के हर जिले में। और गौशालाज that house indigenous breeds will have to apply online. ऐसी गौशाला जहां पर इंडिजीनियस ब्रीड्स ऑफ काउज हैं, जो देसी काउज हैं, उनको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा और सब्सिडी उनको तब मिलेगी जब डिस्ट्रिक्ट लेवल की कमेटी अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगी उसके बाद, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा गया है कि जो इंडिजीनियस काउज हैं उनके नंबर्स डिक्लाइन में हैं, यानी कि उनकी संख्या जो है वो लगातार घट रही है। ट्वेंटियथ लाइव स्टॉक सेंसस जो है वो 2019 में हुआ था, उसके हिसाब से महाराष्ट्र में लगभग 46 लाख के आसपास काउ हैं जो इंडिजीनियस और नॉन डिस्क्रिप्ट कैटेगरी में हैं और 2012 के सेंसस से ये लगभग 8.7% कम है। उस समय 50 लाख के आसपास हुआ करती थी, साढ़े पचास लाख, पचास लाख तिरपन हज़ार के आसपास। अब ये गिर के 46 लाख के आसपास संख्या हो गई है। अब यहाँ पर जो ऑफिशियल गवर्नमेंट रिजोल्यूशन है इस स्कीम को लेकर वो अभी तक रिलीज़ नहीं हुआ है, इसीलिए ये बात क्लियर नहीं है कि जो सब्सिडी है ये सभी इंडिजीनियस और नॉन डिस्क्रिप्ट कैटेगरी के लिए होंगी या फिर सिर्फ ऐसे एनिमल्स के लिए जिनको सर्टिफाई किया गया है एज इंडिजीनियस, ठीक है। क्योंकि ये फाइनेंशियली फिजिबल नहीं है कि 46 लाख गायों के लिए 50 रुपये प्रतिदिन की सब्सिडी दी जाए, ठीक है, क्योंकि अमाउंट बहुत बड़ा हो जाएगा उससे। तो अब ये चीज़ पता लगेगी कि क्या सिर्फ ये नॉन डिस्क्रिप्ट और इंडिजीनियस सभी तरीके की गायों के लिए है या फिर सिर्फ इंडिजीनियस या जो देसी प्रजातियां हैं उनके लिए है। अब इंडिजीनियस वर्सेस नॉन डिस्क्रिप्ट की अगर हम बात करें तो इनमें क्या डिफरेंस होता है। इंडिजीनियस काउज वो होती है that belong to any of the breeds registered as such by the Karnal based National Bureau of Animal Genetic Resources. ये एक बॉडी, एक संस्था है under the Indian Council of Agriculture Research ICAR के अंतर्गत, that aims to protect and conserve indigenous farm animal genetic resources for sustainable utilization and livelihood security. तो इंडिजीनियस ब्रीड्स कौन कौन सी हैं? इंडिजीनियस ब्रीड्स वो हैं जो यहाँ पर that is National Bureau of Animal Genetic Resources, जो कि करनाल बेस्ड एक बॉडी है अंडर ICAR, वहाँ पर जो मेंशन है, ठीक है, आई होप समझ रहे हैं, वहाँ पर जो रजिस्टर्ड है एज इंडिजीनियस काउज उन्हीं को इंडिजीनियस काउज कहा जाता है। और वहीं अगर दूसरी तरफ हम बात करें नॉन डिस्क्रिप्ट काउज की, तो नॉन डिस्क्रिप्ट काउज वो होती है On the other hand have no recognised breed characteristics. इनकी ब्रीड का कोई इनका कोई ब्रीड का रिकॉग्नाइज्ड करेक्टरिस्टिक नहीं होता है, उनको कहा जाता है नॉन डिस्क्रिप्ट काउज। अब इसके बाद देसी मिल्च एनिमल्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि भारत में कुल मिला के थर्टी सेवन सैंतीस इंडिजीनियस कैटल ब्रीड्स हैं, जिनमें से सिर्फ चार ही गुड मिल्च एनिमल्स हैं। मिल्च एनिमल्स मतलब जो मिल्क गिविंग होते हैं वो, ठीक है। Vast majority of indigenous breeds इनका इस्तेमाल किया जाता है एग्रीकल्चर और ट्रांसपोर्ट के लिए, है ना। मतलब जो इंडिजीनियस ब्रीड्स हैं उनका इस्तेमाल मिल्क प्रोडक्शन के लिए कम हो रहा है। क्यों? इसलिए कम हो रहा है क्योंकि जो इंडिजीनियस ब्रीड्स हैं वो सिर्फ 3.44 केजीज ऑफ मिल्क प्रोड्यूस करती हैं per day on an average, काफ़ी कम है। और अगर हम बात करें एग्जॉटिक या क्रॉस ब्रीड एनिमल्स की तो उनके कंपैरिजन में तो बहुत कम है, ठीक है। वो लगभग साढ़े आठ किलो से ज़्यादा दूध पैदा कर रही है एक दिन में। और ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जो बेसिक एनिमल हस्बेंड्री स्टैटिस्टिक्स है 2023 उसके हिसाब से बताया गया है। हालांकि इंडियन ब्रीड जो है they are hardier and believe to be better suited to Indian conditions, लेकिन फार्मर के लिए मिल्क प्रोडक्शन जो है वो की है, मतलब वो इंपॉर्टेंट है। अब अगर मिल्क इतना कम प्रोड्यूस होगा तो कोई भी फार्मर ऑब्वियस सी बात है कि इंडिजीनियस काउज या देसी काउ को ब्रीड नहीं करेगा, उसको नहीं पालेगा, क्योंकि उसको दूध ही नहीं मिल रहा उससे, तो बेचेगा क्या वो, है ना। अब इसके बाद आर्ग्यूमेंट्स फॉर देसी की अगर हम बात करें तो the conservation of indigenous breeds has long been on the agenda of BJP both at the centre and in the state. ठीक है, ये बीजेपी का स्टैंडर्ड, बीजेपी का एजेंडा रहा है बहुत समय से, केंद्र में भी और राज्यों में भी। अब नेशनल गोकुल मिशन, ठीक है, नेशनल गोकुल मिशन को लॉन्च किया गया था दिसंबर 2014 में। इसमें कंपोनेंट है of the preservation and promotion of indigenous breeds of bovine animals. Bovine animals मतलब वही जो कैटेगरी आपके ये कैटल्स की होती है, ठीक है, उनको बोवाइन एनिमल्स कहा जाता है। और बेसिकली गोकुल मिशन में ये था कि प्रिजर्वेशन और प्रमोशन किया जाएगा इंडिजीनियस ब्रीड्स का ऑफ द बोवाइन एनिमल्स. अब यहाँ पर जो देसी ब्रीड की वकालत करते हैं, ठीक है, जो मतलब देसी प्रजाति की वकालत करते हैं, वो ये क्लेम करते हैं कि they produce A two milk, कि जो देसी गाय हैं वो ए टू मिल्क प्रोड्यूस करती है, जो ए वन मिल्क जो ए वन मिल्क से ज़्यादा हेल्दियर होता है, ठीक है। ए वन मिल्क जो है वो प्रोड्यूस होता है ऐसे एनिमल्स के द्वारा जो क्रॉस ब्रीड होते हैं विद द एग्जॉटिक ब्रीड्स, ठीक है, like Holstein Friesian, Jersey and brown Swiss, ठीक है। ये सारी की सारी क्या है, these are your exotic breeds. तो ये ए टू मिल्क प्रोड्यूस करती हैं और देसी गाँव, ये देसी गाँव काव या देसी गाय जो है वो इंडिजीनियस काव क्या प्रोड्यूस करती है, ए वन मिल्क, ठीक है। और ये माना जाता है, मतलब कुछ लोग इस बात को क्लेम करते हैं कि ए वन मिल्क जो है वो ए टू मिल्क से ज़्यादा हेल्दियर है, ठीक है। अब ए वन और ए टू में होता क्या है कि जेनेटिक वेरिएंट्स होते हैं प्रोटीन्स के जो एमिनो एसिड की सीक्वेंस में डिफर करते हैं। हालांकि इस बात को लेकर, अच्छा मैंने यहाँ पर शायद उल्टा बोला क्या, हाँ थोड़ा सा मैंने यहाँ पर उल्टा बोल दिया, ध्यान रखिएगा कि ए टू मिल्क जो है वो देसी ब्रीड्स प्रोड्यूस करती है और माना जाता है कि ए टू मिल्क जो है वो ज़्यादा हेल्दियर है as compare to A one milk से, और ए वन मिल्क जो है वो क्रॉस ब्रीड्स के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर ये लिखा गया है कि इस बात को लेकर कोई साइंटिफिक कंसेंसस नहीं है कि ए टू मिल्क जो है वो ज़्यादा हेल्दियर है। ठीक है, इस तरीके का क्लेम्स जो है कि ए टू जो है वो ज़्यादा हेल्दियर है, ये किसी भी <coughs> सॉरी ये किसी भी रिसर्च या ग्राउंड ऑब्जर्वेशन इसको इस बात को सपोर्ट नहीं करता है। अगस्त के महीने में the food safety regulator that is food safety and standards authority of India, इसने एडवाइस किया फूड बिजनेस ऑपरेटर्स को कि वो अपने मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स को इस नाम पर उनकी मार्केटिंग ना करें ए वन ए टू के नाम पर। लेकिन बाद में उसने कुछ दिनों के बाद अपनी ये जो एडवाइजरी थी उसको वापस ले लिया। ठीक है, तो आई होप आप बात समझ गए यहाँ पर क्या इशू चल रहा है, और थोड़ा सा ये ए वन ए टू और ये सब चीज़ें भी मेंशन थी तो इसलिए मैंने आर्टिकल को यहाँ पर कवर किया है। ठीक है, चलिए अच्छा यहाँ पर एक मोस्ट कॉमन इंडिजीनियस ब्रीड का नाम दिया गया दैट इज़ खिलारी, ये महाराष्ट्र की ब्रीड है। ठीक है, मोस्ट कॉमन इंडिजीनियस ब्रीड है महाराष्ट्र की, दैट इज़ खिलारी। क्लियर है? चलो इसके बाद अगले आर्टिकल पर चलते हैं कि which are India's five new classical languages and what does this tag mean. तो ये तो मैंने आपको बता ही दिया था, शायद कल ही हम लोगों ने कवर किया था या परसों कवर किया था, परसों किया था शायद, कि यूनियन कैबिनेट ने थर्सडे के दिन क्लासिकल लैंग्वेज का टैग जो है वो पांच भाषाओं को दिया है, दैट इज़ मराठी, पाली, प्राकृत, आसामी और बंगाली। और इससे पहले छह भाषाओं के पास ये टैग था, दैट इज़ तमिल, संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम और उड़िया। तो कुल मिला के अब ग्यारह ऐसी भाषाएं हो गई हैं जिनके पास क्या है, क्लासिकल लैंग्वेज का टैग है। अब when and how did the concept of classical language arise, अब कब और कैसे ये क्लासिकल लैंग्वेज का कंसेप्ट जो है वो शुरू होता है। तो इसको लेकर ये लिखा गया है कि कई राज्यों से जब डिमांड आनी शुरू हुई तो उसके बाद यूपीए वन गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि एक नई कैटेगरी बनाई जाए इंडियन लैंग्वेजेस की, जिसको कहा जाएगा classical language, and lay down various criteria for this status. और इस स्टेटस में कौन कौन सी भाषाओं को रखा जाएगा उसके लिए क्राइटेरिया यहाँ पर बनाया गया। अक्टूबर बारह 2004 को तमिल जो है वो पहली इंडियन लैंग्वेज बनती है जिसको क्लासिकल स्टेटस मिलता है। और क्यों मिलता है? क्योंकि मैंने आपको बताया कि बहुत पुरानी लैंग्वेज है और इसका जो लिटरेचर या जो लिटरेरी ट्रेडिशन है वो भी काफ़ी रिच है, तो उसके आधार पर इसको क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया। और ध्यान रखिएगा कि तमिल जो है वो पहली क्लासिकल लैंग्वेज है। इसके बाद कुछ, इसके कुछ महीनों के बाद मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने लिंग्विस्टिक एक्सपर्ट्स कमेटी बनाई under the Sahitya Akademi to examine the proposals for classic language status from various states and bodies. उसके बाद कई और राज्यों की तरफ से, कई और बॉडीज संस्थानों की तरफ से क्लासिकल लैंग्वेज की जो डिमांड है वो आनी शुरू हो गई। ठीक है कि मतलब हमारी इस भाषा को भी क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया जाए ऐसा करके। तो फिर उस चीज़ को एग्जामिन करने के लिए, उन प्रपोजल्स को एग्जामिन करने के लिए एक कमेटी यहाँ पर बनाई गई, that is linguistic experts committee. इसके बाद दूसरी लैंग्वेज जिसको क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया 25 नवंबर के दिन, दैट वाज संस्कृत। और उसके बाद फिर चार और भाषाओं को दिया गया है 2008 में दो भाषाओं को, that is Telugu and Kannada, और इसके बाद मलयालम और उड़िया। ठीक है, तो इन सबको जो है वो पहले से मिला और इस बार 2024 में पांच भाषाओं को मिल चुका है। ठीक है, अब what are the latest criteria for classical language, अभी जो लेटेस्ट क्राइटेरिया है क्लासिकल लैंग्वेजेस के लिए वो क्या है? तो इसी साल 25 जुलाई के दिन ये जो कमेटी थी, इस कमेटी ने यूनानिमसली जो क्राइटेरिया है क्लासिकल स्टेटस के लिए उसको रिवाइज किया। और इस क्राइटेरिया में आप क्या क्या है कि high antiquity of early text and recorded history over a period of one fifteen hundred to two thousand years, यानी कि जो टेक्स्ट है उस किसी भी भाषा का जो टेक्स्ट है वो काफ़ी पुराना होना चाहिए और साथ ही साथ उस भाषा का रिकॉर्डेड हिस्ट्री होनी चाहिए 1500 से 2000 साल पुरानी। The body of ancient literature और text which is considered a heritage by generation of speakers. ठीक है, एंशिएंट लिटरेचर और टेक्स्ट की बॉडी होनी चाहिए जिसको किसी भी जनरेशन ऑफ स्पीकर्स के द्वारा एज अ हेरिटेज कंसिडर किया जाए, ये भी एक क्राइटेरिया है। एपिग्राफिक एंड इंस्क्रिप्शनल एविडेंस, ठीक है, इंस्क्रिप्शंस में वो भाषा होनी चाहिए, उसका एपिग्राफी तो बेसिकली क्या होता है, स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शंस है ना, तो उस पर इसके एविडेंस होने चाहिए। इसके बाद knowledge text, specially prose text in addition to poetry, सिर्फ पोएट्री नहीं बल्कि उसमें प्रोज वगैरह भी होने चाहिए उस भाषा में, है ना, नॉलेज टेक्स्ट होना चाहिए स्पेशली प्रोज वगैरह। इसके बाद that classical language and literature could be distinct from its current form और could be discontinuous from later forms of its offshoots, कि वो जो क्लासिकल लैंग्वेज है उसका जो लिटरेचर है वो अपने करंट फॉर्म से हो सकता है कि थोड़ा सा अलग हो, ठीक है, थोड़ा सा डिस्टिंक्ट हो, और हो सकता है कि उस जैसे किसी भी भाषा के बाद में जो <clears throat> और फॉर्म्स बनते हैं जिनको ऑफशूट्स कहा जाता है, कि किसी भी एक भाषा से जो अलग अलग भाषाएं बनी हैं, तो हो सकता है कि वो अपने ऑफशूट से थोड़ा सा अलग हो, बट फिर भी उसको क्लासिकल लैंग्वेज या वो लिटरेचर माना जा सकता है। अब इसको फॉलो करते हुए कमेटी ने रिकमेंड किया addition of five new classical languages. ठीक है, कमेटी ने रिकमेंड किया कि पांच नई भाषाओं को क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया जाए और ये प्रपोजल जो है वो केंद्र सरकार के पास कई सालों से पेंडिंग पड़े हुए थे। महाराष्ट्र का तो मैंने आपको बताया था मराठी भाषा का तो प्रपोजल जो है वो 2013 से पड़ा हुआ था, ठीक है, एक दशक पुराना प्रपोजल था। अब what is behind the recent additions, जो नए अभी एडिशन हुए हैं उसके पीछे की अगर हम बात करें तो एक एक करके भाषाओं को देखें तो मराठी की अगर हम बात करें तो अभी महाराष्ट्र में आपको पता है कि कुछ समय बाद चुनाव होना है, है ना, और तो inclusion of Marathi comes over a decade after the state government first forwarded the proposal to the centre in 2013। ये मैंने आपको बताया था, कल भी बताया था, परसों मतलब आर्टिकल में, कि महाराष्ट्र सरकार का जो ये प्रपोजल है वो 2013 का है, तो एक दशक पुराना ये प्रपोजल था। अब यहाँ पर लिखा गया है कि जो मॉडर्न मराठी है, यानी कि आज की डेट की जो मराठी भाषा है वो कहाँ से आती है, that comes from Maharashtri Prakrit. ठीक है, एक ऐसी प्राकृत बोली जिसको वेस्टर्न इंडिया में यूज़ किया जाता था और ये सतावहंस की, ठीक है, जो सतावाहना डायनेस्टी हुआ करती थी उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज होती थी। कुछ मराठी स्कॉलर जो है वो ये क्लेम करते हैं कि that this was the first among the Prakrit language, but this claim is contested. ठीक है, कुछ मराठी स्कॉलर्स ये कहते हैं कि ये जो प्राकृत लैंग्वेज है दैट इज़ महाराष्ट्री प्राकृत, ये प्राकृत लैंग्वेजेस की सबसे पहली भाषा है, लेकिन इस क्लेम को कंटेस्ट किया जाता है, मतलब इसका काउंटर भी किया जाता है। The oldest evidence of Maharashtri Prakrit can be found in a stone inscription in Pune district dated to the first century BC. तो इस महाराष्ट्री प्राकृत भाषा का जो सबसे पुराना एविडेंस है या जो सबसे पुराना साक्ष्य है, सबूत है, वो आप कह सकते हैं एक स्टोन इंस्क्रिप्शन में मिलता है पुणे ज़िले में, जो कि फर्स्ट सेंचुरी बीसी का है। और earliest evidence of the more modern Marathi can be traced to the copper plate inscription found in Satara dated to 739 CE। ठीक है, जो मॉडर्न मराठी है उसका जो एविडेंस मिलता है, सबसे पुराना एविडेंस, वो एक कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन में मिलता है महाराष्ट्र के ही सतारा में, और वो 739 सेंचुरी का है। ठीक, इसके बाद अगर हम दूसरी भाषा की बात करें बंगाली और आसामी की, तो वेस्ट बंगाल और आसाम की सरकार ने भी ये अपनी अपनी भाषाओं के लिए क्लासिकल स्टेटस के दर्जे की मांग की थी। इन दोनों लैंग्वेजेस का ओरिजिन जो है वो मगधी प्राकृत से होता है, ठीक है, आसामी और बंगाली का। तो ये बेसिकली प्राकृत का वो फॉर्म है जो ईस्ट इंडिया में पॉपुलर था और ये मगध कोर्ट की ऑफिशियल लैंग्वेज हुआ करती थी। कौन सी? मगधी प्राकृत। ठीक है, अब the exact date in which they emerged is contested. अब ये भाषाएं कब इमर्ज हुई उसके बारे में कुछ बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन स्कॉलर्स ये कहते हैं कि स्कॉलर्स फॉरवर्ड Scholars putting forward dates of origin. Scholar जो है वो ये कहते हैं कि सिक्स सेंचुरी से ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में ये भाषाएं ओरिजिन ओरिजिनेट हुई हैं। They took on a form which may be recognised recognisable today well into the second millennium CE. लेकिन आज इन भाषाओं को जिस रूप में जाना जाता है ये उस रूप में तब आई होंगी कब, सेकेंड मिलेनियम बीसी में, ठीक है, सॉरी सेकेंड मिलेनियम सीई में। इसके बाद प्राकृत और पाली की बात करें तो प्राकृत कोई सिंगल लैंग्वेज नहीं है, ठीक है। हमने मरा मराठी प्राकृत की बात करी, महाराष्ट्री प्राकृत की, हमने मगधी प्राकृत की बात करी, तो यहाँ पर भी ये चीज़ साफ दिख रही है कि प्राकृत लैंग्वेज कोई सिंगल लैंग्वेज नहीं है, रादर ये टर्म रेफर करता है group of closely related Indo Aryan languages को, ठीक है। Whose defining feature was that कि they were the languages of the masses as oppose to Sanskrit which was restricted to the elites and the high literature, ठीक है। प्राकृत बेसिकली क्या होता है कि एक कोई एक भाषा नहीं है, ये group of Indo Aryan languages है और बेसिकली इसका जो डिस्टिंक्ट फीचर है वो ये है कि ये आम जनता की भाषा हुआ करती थी, ठीक है। इसके अपोज में अगर हम संस्कृत की बात करें तो संस्कृत एक ऐसी भाषा है जो हाई एलीट लोगों की, ठीक है, जो काफ़ी मतलब पढ़े लिखे लोगों की भाषा मानी जाती थी, लेकिन प्राकृत के साथ ऐसा नहीं था। अब इसको लेकर यहाँ पर एक हिस्टोरियन है, इतिहासकार है, जिनका नाम है ए एल बशम, और इनकी एक बड़ी फेमस बुक है कि the wonder that was India. ये हो सकता है कि आप में से कुछ कुछ लोगों का अगर हिस्ट्री ऑप्शनल हो तो आप लोगों ने ये बुक पढ़ी भी हो, हिस्ट्री ऑप्शनल वाले इस बुक को जनरली पढ़ते हैं। तो इसमें इन्होंने ये लिखा है कि कि by the time of the Buddha the masses were speaking languages which were much simpler than Sanskrit and these were the Prakrits of which several dialects have been attested. तो यहाँ पर इन्होंने ये कहा है कि जिस समय बुद्धा का समय था उस समय जो लोग हैं, जो मासेज हैं, वो ऐसी भाषाएं बोला करते थे जो संस्कृत से काफ़ी ज़्यादा आसान होती थी, ठीक है। और इन्हीं भाषाओं को कहा गया है प्राकृत, और जिनके कई सारे डायलेक्ट्स या बोलियां जो है वो देखने को मिली हैं। अब ये जो वर्नाकुलर्स हैं, मतलब जो लोकल लैंग्वेजेस हैं, they were thus also the language of popular heterodox religions that emerged in the first millennium BC. ठीक है, कई सारे जो हेटेरोडॉक्स रिलीजन्स सामने आए, हेटेरोडॉक्स रिलीजन्स का मतलब होता है जो ऑर्थोडॉक्स रिलीजन से अलग होते हैं, मतलब जो बेसिकली आप कह सकते हैं कि वेदास वगैरह की अथॉरिटी को नहीं मानते, जैसे बुद्धिज़्म हो गया, जैनिज़्म हो गया, ठीक है। तो इस तरीके के जो रिलीजन्स थे ये उनकी भी भाषा थी, कौन सी, जो ये प्राकृत के ही फॉर्म्स थे वो, ठीक है। अब जैन का जो अगम्स है और गाथा सप्तशती है आर इन अर्धमगधी, ठीक है, ये एक प्राकृत डायलेक्ट है जिसको कुछ लोग कहते हैं कि consider it to be its definitive form. This Prakrit thus continues to have resonance among the Jain community and still sees use in the religious ritual practices. तो जैन्स के जो रिलीजियस रिचुअल प्रैक्टिसेस है उसमें ये अभी भी यूज़ की जाती है। इसके बाद पाली की अगर हम बात करें तो पाली भी एक तरीके का ही फॉर्म है of somewhat Sanskritized Magadhi Prakrit which was the language of the Theravada Buddhist canon that is the Tripitaka. ठीक है, आपने ये सुना होगा, इसके बारे में पढ़ा भी होगा। तो थोड़ा सा जो मगधी प्राकृत का संस्कृताइज्ड फॉर्म था वो थी पाली। ठीक है, considered to be the language of the Buddha himself, तो इसको बुद्धा की लैंग्वेज भी माना जाता था। पाली सर्वाइव्ड इन प्लेसेस, जहाँ जहाँ पर भी बुद्धिज्म फैला है वहाँ वहाँ पर ये भाषा आपको देखने को मिलेगी। That is in Sri Lanka, Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia, जहाँ पर थेरावाद स्कूल जो है वो प्रॉस्पर करता है। ठीक है, अब what will the classical tag mean for these languages. अब इन भाषाओं को क्लासिकल लैंग्वेज का टैग मिला है तो इससे इस इन भाषाओं के लिए क्या मायने रखता है ये? तो यहाँ पर ऑफिशियल्स का ये कहना है कि that the broader cultural and academic impact of this designation will extend nationally and internationally, कि इन भाषाओं को ये जो टैग मिला है, ये जो डेजिग्नेशन मिला है, इसका कल्चरल और एकेडमिक इम्पैक्ट जो है वो देश में और विदेश में जो है वो फैलेगा। The ministry of education takes steps to promote classical languages. ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है वो उस तरीके के कदम उठाती है कि क्लासिकल लैंग्वेजेस को प्रमोट करने के लिए। तीन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज जो है वो इस्टेब्लिश की गई हैं 2020 में for the promotion of Sanskrit. Central institute of classical Tamil जो है वो सेटअप किया गया है 2008 में to facilitate the translation of ancient Tamil text and of course and offer courses in Tamil. और इसी तरीके के सेंटर ऑफ एक्सेलेंस जो है वो for the study of Kannada, Telugu, Malayalam और उड़िया ये भी सेटअप किए गए हैं। तो मतलब इस तरीके की जो क्लासिकल लैंग्वेजेस है उनको प्रमोट करने के लिए इस तरीके के इंस्टीट्यूट्स या सेंटर जो है वो डेवलप किए जाते हैं। ठीक है, इसके बाद आगे है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, उसमें भी ये कहा गया है कि for the inclusion of classical languages in school education. तो इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ये कहती है कि क्लासिकल लैंग्वेजेस को स्कूल एजुकेशन में भी शामिल किया जाए। Ministry of culture through the various academies, the ministry of education and the respective state governments will come together for greater knowledge sharing and research in these languages. और इसके अलावा इन लैंग्वेजेस में जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं उनको डिजिटाइज किया जाएगा ताकि स्कॉलर्स को उनकी ग्रेटर एक्सेस मिल सके। ठीक है, तो ये इसके मायने हैं कि अगर किसी भी भाषा को क्लासिकल लैंग्वेज का टैग मिलता है तो उसके क्या मायने या क्या फ़र्क पड़ता है। ठीक है, तो आई होप ये बात आप समझ गए। और यहाँ पर जो हमने थोड़ा सा इन भाषाओं के बैकग्राउंड को लेकर डिस्कस किया वो भी आप समझ गए होंगे, है ना। चलिए, तो मैंने आपको बताया कि यही आज आर्टिकल्स थे जो हमें कवर करने थे, है ना। बाकी तो आज और कुछ खास आर्टिकल है नहीं। वो एक एलिफेंट काउंट वाला मैं आपको आर्टिकल शेयर करूँगा, एक बार आप उसको पढ़ ज़रूर लीजिएगा। बट ऐसा सच उसमें कोई बहुत ज़्यादा किस तरीके से एलिफेंट का काउंट किया जाता है, ठीक है, क्या क्या मेथड यूज़ किए जाते हैं, वो ऐसा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना। और थोड़ा बहुत तो जो उस रिपोर्ट में बातें थी वो हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, तो एक बार रीड कर लीजिएगा जस्ट, ठीक है। थोड़ा सा आप लोगों की रीडिंग हैबिट भी बनेगी, है ना। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो भी मैं आपको रीड करने के लिए आर्टिकल देता हूँ वो आप लोग पढ़ते ज़रूर होंगे।
और उसमें से अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लगते हैं for prelims even for mains आप नोट डाउन करते होंगे। चलिए, तो आप में से जो भी लोग आईना सीरीज़ के मंथली कंपाइल्ड PDF लेना चाहते हैं तो उन सभी लोगों के लिए जो ऑप्शंस अवेलेबल है वो ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं कि आप मंथली अगर लेना चाहें तो at less than rupees two per day में आपको मिल जाता है, ठीक है, फिफ्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाती है PDF. तो अगस्त, जून, जुलाई ये सारे लॉन्च हो चुके हैं। सितंबर के मंथ का भी बहुत जल्द लॉन्च कर दिया जाएगा और इसी तरीके से हर मंथ का आते रहेगा। और अगर आप एक ही बार में एनरोल करना चाहते हैं तो सोलह महीने की PDF आपको only at six eighty rupees में मिल जाती है। अगर आप बारह महीने की PDF लेना चाहते हैं तो फाइव हंड्रेड एंड टेन में मिल जाती है। इसी तरीके से अगर आप आठ महीने की PDF लेना चाहते हैं तो आपको थ्री फोर्टी फाइव में मिल जाएगी। अगर आप चार महीने की लेना चाहते हैं तो that is available at one seventy five rupees. और आप हमारे ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड करें और उसके थ्रू अगर आपने किसी भी वीडियो कोर्स में एनरोल किया हुआ है तो आप ऐप के थ्रू वीडियोस को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं, ठीक है। और हमारे जो आईना सीरीज़ के कोर्सेज़ हैं, फुल कोर्सेज़, चाहे वो मंथली हैं, थ्री मंथ, सिक्स मंथ्स के जो भी कोर्सेज़ हैं, अगर आप इनमें से किसी में एनरोल करना चाहें तो कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये सारे के सारे आपको जो कोर्सेज़ हैं वो हमारे ऐप में और वेबसाइट में मिल जाएंगे, ठीक है। और आज से सी सेट का कोर्स शुरू हो रहा है, वो तो मैंने आपको बता ही दिया। आप में से अगर कोई लोग अभी भी इंटरेस्टेड हैं एनरोल करने के लिए तो कर सकते हैं, ठीक है। उसका लिंक वगैरह नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और कोई अगर डाउट है तो यहाँ पर जो नंबर है व्हाट्सएप का, इस पर आप कांटेक्ट कर लीजिएगा। जाने से पहले मैं एक बार आप लोगों से फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको ये सेशंस पसंद आते हैं और आप इनको यूट्यूब पर देख रहे हैं, पसंद आ रहे हैं, हेल्प मिल रही है, तो प्लीज़ कुछ ना कुछ अमाउंट कंट्रीब्यूट करने की कोशिश ज़रूर करें, सो that कि थोड़ा सा हमारी भी हेल्प होगी और आप लोगों को भी इसका बेनिफिट ये मिलेगा कि ये सेशंस लंबे समय तक ऐसे ही यूट्यूब पर चल पाएंगे। तो चलिए, अगर आपको आज का सेशन पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो क्वेरीज़ हैं, वो आप कमेंट कर सकते हैं। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स वगैरह से भी करवाएं और अपना प्यार, अपना सहयोग, अपना साथ हमारे साथ बनाए रखें। Highlighted Articles आपको करंट अफेयर्स OOkul Telegram channel पर मिल जाते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप इसको करंट अफेयर्स OOkul सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, या इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी कल को फिर से मिलेंगे इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़ एनालिसिस की आईना सीरीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखें। Please do take care of yourself. Thank you. Have a nice day. Bye bye.